ये खबरें बाकी खबरों से जरा हच कर हैं। शुरुआत करते हैं जारकंड के धनबाद की एक अनोकी खबर से अब तक आपने किसी भी पुलीस वाले को आम तोड़ पर बदमाशों को पकड़ते हुए या फिर कोई केस तुलजाते हुए ही देखा होगा। लेकिन जारकंड के धनबाद में एक ऐसा थानेदार है जो अपनी ड्यूटी से फुर्सत निकाल कर बच्चों के लिए शिक्षक बन जाता है और उन्हें पढ़ाता है। लोगडाउन के बाद जब तमाम जगाओं की तरह धनबाद में भी स्कूल खुले तो लोगों को एक बदलाव नजर आया जिससे वो बेहत खुश हो गए। वो बदलाव ये था कि गर्ल स्कूल में एक पुलीस वाले को शिक्षक बन कर लड़कियों को पढ़ाते देखा। दूसरी अनोखी खबर राजस्थान से है लोगडाउन के दौरान दो ननहे भाई बहनों की जोडी ने 2100 पेजों की संपून रामायन लिखकर रेकॉर्ड बना दिया है। जी हाँ ये बिल्कुल सच है। राजस्थान के जालोर में तीसरी और चौती कक्षा में पढ़ने वाले माधव जोशी और उनकी बहन अर्चना ने लोगडाउन की दौरान 2100 से अधिक पेजों की संपून रामायन का लेखन किया है। भाई बहन माधव और अर्चना ने कुरोना की अवदी में पूरी रामायन खुद कलम और पेंसिल से लिखी है। इसके लिए उन्होंने 20 कौपियों का इस्तमाल किया जिसके बाद 2100 से ज्यादा पन्नों की रामायन तैयार हो गई। दोनों बच्चों ने साथ हिस्सों में इसे पूरा किया है। रामचरित मानस में भी साथ कांड है। माधव और अर्चना ने अपनी कौपियों में साथो कांड को पें पेंसिल से लिखा है। अब इन बच्चों को रामायन की पूरी जानकारी हो गई है। दोनों बच्चों को रामचरित मानस में दोहे चंद चौपाईयां कितनी हैं ये भी याद हो गया है। अगर किसी की आँखों की रोश्णी चली जाए तो पल भर में उसका पूरा जीवन अंधेरे में डूप जाता है। ऐसे में आँखों की कीमत वही समझ सकता है जिसने दुनिया नहीं देखी और फिर अचानक से उसे सब कुछ दिखने लगा हो। कलर ब्लाइंडनेस की शिकार अमेरिका के मैकिनले यानि मैक ने जब पहली बार कलर ब्लाइंड ग्लास पहना और इस से उन्होंने दुनिया को देखा तो उनकी प्रतिक्रिया ने इंटरनेट यूजर्स को भी भावुक कर दिया। दरसल कलर ब्लाइंडनेस की वज़े से मैक दुनिया के रंगों को देखने में सक्षम नहीं थे। इसी हफते उनके कुछ दोस्तों ने उन्हें कलर ब्लाइंड क्लास यानी की चश्मा गिफ्ट किया। दुनिया को देखने के बाद मैक का जो रियाक्शन था उसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है। न्यूस तक ब्यूरो